मोधी जी खुद को महान मान कर देश और लोक्तंत्र की मरियादा का छिहारन कर रहे हैं। विपक्षी ने ताव को दराने धमकाने भास्वा में शामिल कराने के लिए तरह तरह की हटकंदे अपनाए जा रहे हैं। कॉंग्रेस के गोषणा पत्र में पूरी तरह मुस्लिम लीग की चाप है। और इस मुस्लिम लीग वाले गोषणा पत्र में जो कुछ हिस्सा बचा-खुचा रह गया उसमें वामपंथी पूरी तरह हावी हो चुके हैं। मुदी जी खुद को महान मानकर देश और लुक्तंत्र की मर्यादा का चिरहारन कर रहे। विपक्षी ने ताव को दराने धमकाने भाज़पा में शामिल कराने के लिए तरह तरह की हटकंदे अपनाए जा रहे हैं। तो भायों और बहनों आज हमारे देश का लोक्तंत्र खत्रे में हैं। महनत महना से करी की गई लोक्तंत्रिक संस्ता को राजनीटिक सक्ता का खत्यार से बरबाद किया जा रहा है। यही नहीं हमारे संविदान को बदलने का शड्यंत्र रचा रहा है। पूरे तंत्र में भै बताया जा रहा है। यह सब क्या है। यह तो ताना शही है। और हम सब इस ताना शही का जवाब देंगे। साथ्यों कभी जिस कॉंग्रेस ने आज जादी की लड़ाई लड़ी थी। और कैसे बड़े बड़े दिग्वेज कॉंग्रेस के साथ जुड़े हुए थी। मात्मा गादी का नाम जुड़ा हुए था। लेकिन आज देश एक स्वर से कह रहा है आज हादी की लड़ाई लड़ने वाली वो कॉंग्रेस तो दसको पहले ही समाप्त हो चुकी है। अब जो कॉंग्रेस बची है उसके पास ना देश हित में नितियां है और नहीं राष्टन निर्मान का वीजन। आपने देखा होगा कल कॉंग्रेस ने जिस तरह का गोशना पत्र जारी किया है उससे साबित हो गया है कि आज की कॉंग्रेस आज के भारत की आशाओं आकांशाओं से पूरी तरह कट चुकी है। कॉंग्रेस के गोशना पत्र में वही सोच जलकती है जो सोच आजाजिके आंदोलन के समाए मुस्लिम लीग में थी। कॉंग्रेस के गोशना पत्र में पूरी तरह मुस्लिम लीग की चाप है। और इस मुस्लिम लीग वाले गोशना पत्र में जो कुछ हिस्सा बचा खुचा रह गया। उसमें वामपंथी पुरी तरह हावी हो चुके है। कुल मिलाकर कॉंग्रेस इसमें दूर दूर तक नहीं दिखाई देती है। ऐसी कॉंग्रेस 21 सदी में भारत को आगे नहीं बढ़ा सकती। कुल मिलाकर कुल मिलाकर कुल मिलाकर कुल मिलाकर कॉंग्रेस